वेल्कम रेंड्स अगर आप हेल्थ क्यार प्रोपेशन में है एंड अगर आप फार्मासिस्ट या फिर नार्स या फिर हेल्थ वर्कर या फिर क्लिनिसियंस और लेबर्टरी स्टाफ हो एंड आप IDSP जो डेटा है वो सब्मिट करते हो daily basis और weekly basis और monthly basis देन इस वीडियो आपके लिए बहुत ही important है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे IDSP जिसका मतलब है integrated disease surveillance project तो इसका history क्या है कैसे यह आया पहले जान लेते हैं so IDSP जो है ओ November 2004 में चालू किया गया था Honorable Union Minister of Health and Family Welfare दोड़ा एंगरेट किया गया था उसके बाद यह launch होने के बाद यह extend हुआ up to March 2010 उसके बाद March 2012 और अभी भी यह continue हो रहा है NHM National Health Mission के अंडर में तो इसका importance क्या है इसका importance यह है कोई disease अगर उसका outbreak हो रहा है के नहीं ओ ऐसे करके फैल जाड़ा है epidemics के रूप में enlarge हो रहा है के नहीं ओ जानले के लिए और monitor करने के लिए जो epidemic prone disease है उसके उपर information IDSP से मिल सकता है और उसको disease को control भी कर सकते हैं तो देखिए IDSP को उपर training दिया जाता है वो state level एक और district level और एक training दिया जाता है उसका training में disease surveillance के basics और उसका concept of epidemiology and data management and data collection इसके उपर training दिया जाता है और कैसे ओ डेटा को interpret करके outbreak हो रहा है के नहीं पता चलता है और उसको कैसे field रोका जाए उसको अबर training दिया जाता है अभी देखिए data जो management होता है IDSP का बहुत important है यहाँ three types का data होता है health worker दोड़ा जो दिया जाता है उसको S form होता है इसका मतलब suspected cases और clinicians दोड़ा दिये गया data P form है जिसका मतलब presumptive cases और laboratory staff दोड़ा दिये गया जो L form होता है उसका मतलब laboratory confirm cases यह तीन टाइप का data होता है और weekly basis Monday से ले तक Sunday तक यह data मिलता है अभी देखिए इसका importance क्या है क्योंकि जबी कोई disease outbreak होता है मतलब कोई region में कम time पे एक disease फैल जाता है उसका एक concept मिलता है इस IDSP data से एक video अलड़ी इस channel में है जहां पे outbreak क्या है pandemic क्या है epidemic क्या है इसको पर comparison किया गया है अगर आप जानना चाते हैं तो देख लिजिए गा और IDSP का significance जो है कोई disease ऐसा outbreak हो रहा है के नहीं जैसे acute diarrheal disease, chicken pox, food poisoning, dingo, measles, cholera और भी बहुत सारा वही जान पाएंगे और भी बहुत सार disease हो सकता है जैसे देखिए एक weekly report format यहां पे दिखाये गाया यहां पे कौन सी disease यहां पे है कितना patient हो रहा है कौन सी day में वो weekly ऐसे गर के fill up करना है जैसे देखिए यहां पे है acute respiratory infection मतलब influenza-like infection जो है ILI उसके उपर कितना patient हुआ है ऐसे गर के pneumonia, then diarrhea, dysentery, enteric fever, viral hepatitis, malaria, then measles, diphtheria, partuses, chickenpox, meningitis और भी बहुत सारा यहां पे ऐसे गर के होता है उसके साथ dog bite, snake bite और anthrax, उसके बाद kalazor, phyleriasis, thalassemia और इसके अलाबा others मतलब ऐसे कोई disease जो इन में cover नहीं हुआ है सो ओसब weekly, Monday से ले तक, Sunday तक फिलाब करके weekly report देता है और weekly report कहां से आता है, day by day जैसे Monday कितना हुआ, age group के हिसाब से male, female ऐसे हिसाब से करना परता है और उसके बाद ए combine करके monthly report आता है monthly report देखिए, यहां पे एक format दिया गया ARB और immunoglobulin के उपर, यहां पे कितना dog bite हुआ, cat bite हुआ, monkey bite हुआ और उसके साथ कौन सी category में हुआ, मतलब category 1, 2 और 3 क्योंकि category 3 में क्या होता है, ARB के साथ immunoglobulin लगता है सो ऐसे करके, कौन सी route में वोई injections दिया गया था IAM route, IT route और क्या कौन सी route और category 3 में कितना victims था, उसका भी report यहां पे डालना बढ़ता है अभी देखिए, ज़्यादा तरीक है, पेसेंट का ID route में दिया जाता है अगर ID route में नहीं दिया गया, तो उसमें 0 डालना है ठीक है? और उसके बाद कितना stock आपका ARB है और उसका strength मदलब volume क्या है? maybe 0.5 ml और 1 ml तो उसका opening balance कितना आपका hand में था? और कितना consumption हुआ? वो सब यहां पे डालके, finally closing balance क्या है? यहां पे calculate करके, next month में जब जाएगा report तब opening balance हो जाएगा उसको पहले माइने का closing balance था, वो यहां पे opening balance हो जाएगा तो ऐसे करके calculate करना है तो IDSP का एक portal है वान स्टोप पोटल जिसका website है www.idsp.nic.in तो यहां पे बहुत सारा facilities होता है data entry का report भी देख सकते हैं आउटबेक reporting और data analysis उसके साथ training modules and resource related to disease surveillance यहां पे दिखा जाता है अभी conclusion क्या है यह कोई illness का जो rising strength मतलब कितना कान समय में एक disease हैल रहा है उसका एक specific area में अगर हो रहा है के नहीं यह सब IDSP के report से पता चलता है और rapid response जो team है वो उसकी हिसाब से काम करता है और diagnose and control कर सकता है कोई disease outbreak का तो यह ही importance है और इससे बहुत सारा disease को तुरंत epidemic होने से रोका जा सकता है थैक्स बार वचिंग से वाचिज रहा है बेस्ट इससवड़ तो टीन नहीं